नमस्कार दोस्तों, easy electric gyan YouTube channel में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, मेरे पास एक इलेक्ट्रिक तराजू आया हुआ है और ये प्रॉब्लम ज़्यादातर देखने को मिलता है। यदि आपके पास भी इस तरह का इलेक्ट्रिक तराजू है तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। यहाँ पर देख रहे हैं चार्जिंग शो कर रहा है। अब यहाँ पर जिस तरह से मैंने स्विच को ऑन किया तो डिस्प्ले पर देख रहे हैं यहाँ पर जो रीडिंग है, रीडिंग ऑटोमेटिक बढ़ते चला जाता है। तो देख रहे हैं यहाँ रीडिंग जो है इसका बढ़ रहा है और ये रीडिंग कम नहीं होगा, बढ़ते चला जाएगा। और ये जो प्रॉब्लम है जितने किराना दुकान पर है, ज़्यादा किराना दुकान पर ही देखने को मिलता है। तो इस प्रॉब्लम को हम आज ठीक करके दिखाएंगे कि कैसे ठीक होगा। तो दोस्तों, आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखने से पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, लाइक कर देना और बेल घंटी प्रेस ज़रूर करना। तो सबसे पहले हम मेन लीड को निकाल देंगे और नीचे में देखेंगे कि चार स्क्रूप दिया हुआ है, चारों स्क्रूप को खोलेंगे। तो चलिए चारों स्क्रूप को हम खोल देते हैं। देख रहे हैं अंदर में बैटरी दिख रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पर बैटरी का वोल्टेज हम चेक करेंगे कि बैटरी पर वोल्टेज कितना मिल रहा है, बैटरी चार्ज कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इसको चेक करने के लिए मेन लीड हम लगा देंगे और उसके बाद यहाँ हम मल्टीमीटर से चेक करेंगे। बैटरी पर 6 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पर बैटरी का वोल्टेज पहले चेक करते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं यहाँ पर दो वोल्ट, दो वोल्ट अढ़ाई वोल्ट के आसपास में यहाँ पर सप्लाई मिल रहा है। तो यहाँ पर हमको 6 वोल्ट सप्लाई शो करना चाहिए, तो यहाँ पर अढ़ाई वोल्ट मिल रहा है। तो दोस्तों अढ़ाई वोल्टेज मिल रहा है तो हो सकता है अंदर बोर्ड से प्रॉब्लम हो, चार्जिंग धीमा करता हो बैटरी का, और बैटरी भी ख़राब हो सकता है। तो उसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे कि बैटरी का एक वायर को ओपन कर देंगे हम, और एक वायर ओपन करने के बाद में जो इनपुट सप्लाई बैटरी पर आ रहा है तो इनपुट सप्लाई हम चेक करेंगे कि कितना आ रहा है। तो यहाँ पर देख रहे हैं सात पॉइंट अस्सी वोल्ट, यानी कि सात वोल्टेज के आसपास में यहाँ पर सप्लाई मिल रहा है। जब इसको हम बैटरी से कनेक्ट करेंगे तो यहाँ पर छः वोल्ट हो जाएगा। तो दोस्तों अंदर बोर्ड में जो अठहत्तर जीरो आठ लगा हुआ है तो वहाँ पर आठ वोल्ट के आसपास में बैटरी पर आता है। जब बैटरी से कनेक्ट होता है तो क्या होता है कि वोल्टेज दब जाता है, छः वोल्ट हो जाता है।
तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि बैटरी का दोनों वायर ओपन करके और यहाँ पर हम अलग से दूसरा बैटरी जो नया है या अच्छा बैटरी जो है उसको हम यहाँ पर कनेक्शन करके देखेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर बैटरी चेंज करने से पहले बैटरी का भी एक बार वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि बैटरी का वोल्टेज कितना बता रहा है। तो यहाँ पर देख रहे हैं टू पॉइंट यानी कि अढ़ाई वोल्ट का आसपास में बैटरी बता रहा है। बैटरी बहुत काफ़ी दिन का हो चुका है। देख रहे हैं यहाँ पर डेट भी लिखा हुआ है नौ दो हज़ार उन्नीस का, यानी कि उन्नीस का बैटरी है।
तो चलिए अब यहाँ पर हम नया बैटरी का कनेक्शन करके देखते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे कनेक्शन करने के लिए ब्लैक वाला वायर माइनस पर और रेड वाला जो वायर है प्लस पर कनेक्शन करेंगे। पहले बैटरी चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं बैटरी छः पॉइंट चौवालीस वोल्ट यहाँ पर बता रहा है। तो अब यहाँ पर ब्लैक वाला वायर माइनस पर कनेक्शन कर देंगे और रेड वाला वायर प्लस पर कनेक्शन कर देंगे। अब आगे डिस्प्ले का रीडिंग देखते हैं कि डिस्प्ले का रीडिंग बढ़ा हुआ है कि नहीं है। तो चलिए यहाँ हम स्विच ले इसको ऑन करके देख लेते हैं। तो दोस्तों देख रहे हैं रीडिंग का जो लाइट है, लाइट भी बढ़ चुका है और यहाँ पर जो रीडिंग बढ़ रहा था अब रीडिंग बिल्कुल जीरो का जीरो है। देख रहे हैं यहाँ पर जीरो का जीरो है। तो यहाँ पर आप लोगों को पता चल गया होगा कि प्रॉब्लम कहाँ से है, अंदर बोर्ड से है कि बैटरी से है। तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर अब क्या करेंगे कि नया बैटरी का कनेक्शन करके जिस तरह से स्क्रू कसा हुआ था सेम उसी तरह से स्क्रू को कस देना है। यहाँ पर देख रहे हैं अब रीडिंग जो है, रीडिंग का लाइट जो है, लाइट भी बढ़ चुका है। पहले लाइट कम आ रहा था और यहाँ पर जो रीडिंग इसका बढ़ रहा था तो रीडिंग भी बिल्कुल सेम है, जीरो का जीरो है। यहाँ पर वजन रख कर चेक कर लेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा कैसा रहा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह से हम फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों, जय हिंद।